कैसे हैं आप लोग आप सभी लोग को मेरा प्यारबार नमस्कार आप देख रहे हैं All About World आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे 24 फिट बाई 36 फिट का अगर हमारा प्लोट हो तो उसमें हाउस प्लान कैसे करेंगे तो हमारा जो प्लोट है यहां से लेके यहां तक इसकी जो चोड़ाई है वो है 24 फिट और इसकी जो लंबाई है वो यहां से लेके यहां तक हमारी 36 फिट है तो यहां से लेके यहां तक 24 और यहां से लेके यहां तक 36 lift यह है हमारा अब इसमें हम house प्लान करते हैं सबसे पहले तो यहां पर हम क्या करेंगे एक main gate चोडेंगे 13-bit का 11-bit का main gate यहां पर देंगे और 11-bit वाई 15-bit की space चोडेंगे उसमें आपकी car parking हो जाएगी और stair case आजाएगी first floor जाने के लिए तो यह हमारा हो गया 11 भाई 15 का car parking main gate भी हो गया और यहां से अंदर जाने के लिए gate भी दे देंगे जो gate बाहर की तरफ खुलेगा उसके बाद एक bedroom हम यहां पे देंगे हमने यहां पे 11 फुट ले लिया था अब यहां से जब आइंटर करेंगे आप अंदर यहां सेंटर किया इसका gate इधर से है यहां पे आपका kitchen हो जाएगा इतने एरिये में kitchen की self डल जाएगी और यहां पे आपका door के साथ सटा हुआ यहां फ्रीज आ जाएगा यहां पे यहां पे आपका setup हो गया यह जो सामने एरिया बचेगी यहां पे आपके dining table हो जाएगा और यहां पे हम एक सार्प दे देंगे जिसमें एक तो हमारा रोसनी आने का फ्रेसियर आने का भी काम हो जाता इससे और इसकी चिम्नी भी निकल जाएगी यहां से यहां तक हमारा clear हो गया यहां पे हम 7 फित भाई 5 फित का एक bathroom देंगे और इस 7 फित भाई 5 फित का ही यहां पे एक toilet देंगे हम अलग-अलग देंगे ठीक है यहां तक complete हो गया उसकी आगे हम क्या करेंगे 11 feet by 12 feet का एक room 11 feet by 12 feet का एक room दो room हमारे 11 feet by 12 dej के यहाँ पर सेट आप हो जाएंगे हमारे एक room यह हो गया दो room यह हो गया इस दुनों इस दुवाल पर gate खुल जाएंगे तो हमारा आज हमने सिखा 24 feet by 36 feet का अगा एक house प्लान करना हो तो किस तरह करेंगे इसमें आप थोड़ी बहुत चेंजिंग करना चाहें तो चेंजिंग भी कर सकते हैं वैसे प्लान काफी अच्छा है अगर आप से रिक्वेस्ट अगर मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक जरूर करिएगा अगर सेयर करना ह हो तो अपने फ्रेड के साथ सेयर भी करिए और मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज मेरे चैनल को सब्क्राइब करिए मैं का स्ट्रिक्शन से रिली वीडियो डालता रहता हूं धन्यवाद